मेरे प्यारे देश साथियों मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मुलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे मैं मैं मन की बात के सभी स्रोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ साथियों अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो किवल तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सरजरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के बावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताय किया कि अन्वी की दूसरों पन दिर्फरता को कम कैसे करेंगे उन्होंने अन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाएना जूते के फिते कैसे बांदा कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 छीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है कौन सी अच्छी आधते होती है इस सब कुछ बहुत धैरिय के साथ उन्होंने अन्वी को सिखाने की कोशिश की बिटिया अन्वी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ती दिखाई अपनी प्रतिभा दिखाई उससे उसके माता पिता को भी भावत होसला मिला उन्होंने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेरित किया मुसीबत इतनी गंभीर थी कि अन्वी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी ऐसी परिस्तिति में उनके माता पिताजी ने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेरित किया पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोज के पास गई तो वे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मासुम बच्ची योग कर पाएगी लेकिन कोज को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अन्वी किस मिट्टी की बनी है वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है अन्वी आज देश भर के कंपटिशन में हिस्सा लेती है और मेडल जिती है योग ने अन्वी को नया जीवन दे दिया अन्वी ने योग को आत्मसाथ कर जीवन को आत्मसाथ किया अन्वी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अन्वी के जीवन में अद्भूत बरलाव देखने को मिला है अब उसका self confidence गजब का हो गया है योग से अन्वी की physical health में भी सुधार हुआ है और दवाओं की ज़रुद भी कम होती चली ज़िया रही है मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौझूद मन की बात के सुरोता अन्वी को योग से हुए लाप का वज्ञानिक अध्यान कर सके मुझे लगता है कि अन्वी एक बढ़िया केस्टरी है जो योग के सामर्थ को जाचना परखना चाहते हैं ऐसे वज्ञानिकों ने आगे आ करके अन्वी की इस सफ़ता पर अध्यन करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए ऐसी कोई भी रिसर्च दुनिया भर में दाउन सिंड्रॉम से पीडि बच्चों की बहुत मदद कर सकती है दुनिया अब इस बात को स्विकार कर चुकी है कि फिजिकल और मेंटल वेलनेस के लिए योग बहुत ज़्यादा कारगर है विशेशकर डायविटीज और ब्लड प्रिसर से जूड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती है योगी की ऐसी ही शक्ति को देखते हुए 21 जून को सयुक्त राष्ट ने अंतराष्टिय योग दिवस मनाना तैक किया हुआ है अब युनाइटेड नेशन सयुक्त राष्ट ने भारत के एक और प्रयास को रेकरिनाईज किया है उससे सम्मानित किया है ये प्रयास है वर 2017 में शुरू किया गया इंडिया हाइफर्टेंशन कंट्रोल इनिशेटिव इसके तहट बलड प्रिशर की मुश्किलों से जूज रहे लाखों लोगों का इलाज सरकारी सेवा केंदरों में किया जा रहा है जिस तरह इस इनिशेटिव ने अंतराष्टिय समस्ताओं का ध्यान अपनी और खीचा है वो अभूत्पुर्व है ये हम सब के लिए उत्सा बढ़ाने वाली बात है कि जिन लोगों का उपचार हुआ है उनमें से करीब आधे का बलड प्रिशर कंट्रोल में है मैं इस इनिशेटिव के लिए काम करने वाले उन सभी लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनों ने अपने अथर परिश्रम से इसे सफल बनाया